नमस्कार दोस्तों, यूटूब चैनल में आप सभी का सवागत है आज हम आपको इस वीडियो के मादम से आपके साथ जानकारी सेर करेंगे कि आप किस परकार दिल्ली से अपनी गाड़ी को तमिल लाड़ू की अंदर किस परकार उसकी आर्सी को ट्रांसपर करवा सकते हैं हम आपको ओनलाइन तरीके से बताएंगे और आप घर बैटे अपने ही मुबाईल की मदद से मातर पांच मिनट में अपनी गाड़ी की आर्सी दिल्ली से तमिल लाड़ो में ट्रांसपर कर सकते हैं और आपको बहुत ही असान तरीके से हम यहाँ पर जानकारी सेर करने वाले हैं और यदि आप इसके लिए फोरम डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्सिन में दिये गए लिंक की मदद से आप फोरम में डाउनलोड कर सकते हैं यदि आप चैनल पर पहले बार वीजिट कर रही हैं तो आप चैनल को जोन सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को भी ओन कर ले ताकि नेक्ट आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन के दवारा बड़ी असानी से मिल सके तो ज़्यादा समय खराब ने करते हुए अब हम वीडियो की सुरुआत कर लेते हैं इसके लिए सबसे पहले आपने गुगल में वाहन परिवहन.gov.in ये जो वेबसाइट है इसको उपन कर लेना है जैसे ही आप यहाँ पर एंटर करते हैं आपके सामने पहले नमबर पर परिवहन सेवा ये वेबसाइट आ जाती है तो आपने इस वेबसाइट को उपन कर लेना है जैसे ही आप इस वेबसाइट को उपन करते हैं आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाता है आपने इसको निचे सक्रोल कर लेना है और वाइकल रेटेशन के ओप्शन पर आपने क्लिक करना है इसके बाद आपने यहाँ पे Select State Name आपने यहाँ पे अपना State का जो Name है वो Select कर लेना है जैसे कि हम यहाँ पे Example के तोर पे हर्याना Select कर लेते हैं Enter Regitation Number आपने यहाँ पे अपने गाड़ी का जो Number है वो Enter कर देना है जैसे कि हम आपको उधारण के तोर पर HR 49C 4470 किसी भी गाड़ी का Number है वो Enter कर देते हैं उसके बाद आपने यहाँ पे RTOP Select कर लेना है जैसे कि हमने यहाँ पे हिसार HR 20 जो RTOP जाब हमने Select कर लिया है उसके बाद आपने Proceed की Option पर Click करना है उसके बाद दوبारह पिर आपने Proceed की Option पर Click करना है इसके बाद आपको यहाँ पे apply for transfer of ownership, change of address, hypothecation, addition, continuation, termination, duplicate RC यह जो option आपको दिखाई दे रहा है आपने इस option पर क्लिक करना है और यदि आपने आपकी गाड़ी का tax pay करना है तो आप यहाँ पे pay your tax के option पर भी क्लिक कर सकते हैं यह दि आपने duplicate fitness certificate बनवाना है तो आप इस option पर क्लिक कर सकते हैं लेकिन हम आपको यहाँ पे आपकी गाड़ी की RC ट्रांसपर करना सिखा रहे हैं तो हम यहाँ पर apply for transfer of ownership की option पर क्लिक करेंगे जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं आपके सामने ऐसा interface आ जाता है vehicle registration number आपको यहाँ पे अपनी गाड़ी का registration number डालना है जैसे कि हर 49C 4470 हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं उसके बाद आपने chassis number एंटर करना है और आपका chassis number का आखरी के जो 5 character है वहीं आपने एंटर करने ह जैसे कि हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं 24921 उसके बाद आपने verify detail के option पर क्लिक कर देना है यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा interface आ जाता है using mobile OTP और using adhar तो आपने यहाँ पर using mobile OTP के option पर क्लिक करना है तो आपके सामने यहाँ पर mobile number आईगा जिसके last के है जो ह create OTP के option पर क्लिक करना है तो आप देखेंगे कि यह जो mobile number है इसके उपर एक SMS चला जाता है OTP चला जाएगा आपने इस OTP को यहाँ पर enter कर देना है enter OTP वाड़े option में जैसे कि हम यहाँ पर OTP एंटर कर देते हैं उसके बाद आपने submit के option पर क्लिक कर देना है आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके सामने काफी option आ जाते हैं transfer of ownership, termination of hypothecation, duplicate RC तो हम यहाँ पर आपकी गाड़ी की RC को transfer करना शिका रहे हैं तो transfer of ownership के column पर हम यहाँ पर click करेंगे उसके बाद जैसे ही आप इसको नीचे स्क्रोल करते हो तो आप यहाँ पर देखोगे कि transfer buyer detail यानि कि यहाँ पर buyer की detail आ जाती है जो आपकी गाड़ी करीता उसके detail आती है यहाँ पर purpose दिखाना होता है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें लिखा हुए sale auction है या succession है कौन सा purpose था तो हम यहाँ पर sale ही रखेंगे new owner serial number यदि आप अपनी गाड़ी को दूसरी ही party के नाम कर रहे हैं जैसे कि आपने सबसे पहले नई गाड़ी अपने नाम पे खरीती और उसके बाद आप किसी दूसरे member को गाड़ी दे रहे हैं तो उसका वो second owner माना जाएगा serial number आपको यहाँ पे लिखना है और यदि आप तिसरे वेक्ति को बेच रहे हैं तो आप यहाँ पे serial number में 3 भी लिख सकते हैं उसके बाद आपने new owner name जिसको भी आप गाड़ी बेज रहे हैं उसका यहाँ पे name लिखना है उसके बाद आपने ownership type आपने यहाँ पे individual select कर लेना है जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं उसके यहाँ पर father या फिर husband name लिख सकते हैं new owner category उसकी category general है या फिर और कोई category है आप यहाँ पे select कर सकते हैं OBC है आदर है physically handicapped है तो आप उसकी जो category है वो भी select कर सकते हैं sale amount आप यहाँ पे अपनी गाड़ी की sale amount भी लिख सकते हैं उसके बाद sale date कि आपने अपने गाड़ी को किस तारिक को बेचा है तो आपने यहाँ पे sale date को भी लिखना है उसके बाद आगे आप देख रहे हैं new owner buyer mobile number तो आप गाड़ी खरीदने वाले मालिक का mobile number भी यहाँ पे लिख सकते हैं do you want to retain this registration number for allotment on purchase of new vehicle after transfer of ownership आपने इस option को yes कर देना है और add nominee detail यदि आप nominee की detail डालना चाहते हैं तो आपने yes option पर क्लिक करना है और यदि आप नहीं डालना चाहते तो आप no option पर क्लिक कर सकते हैं no money की detail का मतलब है कि आपकी death के बाद आपकी गाड़ी किसके नाम transfer होगी उसको no money detail बोला जाता है उसके बाद आपने यहाँ पे address detail डालनी है जैसे कि house number, street name कितना है आपक पर बता सकते हैं कि आपका police station कौन सा लगता है उसके बाद आपका यहाँ पे state लिख रखा है कि आप कौन से state में गाड़ी को transfer कर रही है वो state आपने यहाँ पे select करना है उसके बाद आपने यहाँ पे अपना district भी select कर देना है और आप उसका pin code भी यहाँ पे आपने लिखना है जैसे आप यह सभी जानकरिया एंटर कर देते हैं उसके बाद यदि आपका permanent address और current address सेम है तो आप इसके same as current address के option पर click करेंगे और आपने यह जो detail है आगे नहीं बढ़नी है क्योंकि आपका permanent address और current जो address है वो इन है उसके बाद आपने यहापे insurance की detail आ जाती है जैसे कि आपकी गाड़ी का जो insurance टाइप है वो third party यह first party है वो आपने यहापे select कर लेना है insurance company आपकी कौन सी है किस company से आपने insurance करवा रख है उस company का नाम आपने यहापे select कर लेना है जैसे ही आप इस option पर click करते हैं आपके सामने का भी सारी company आ जाती है तो आप अपने गाड़ी के बिमे में आप अपनी company देख सकते है कि आप किस company का यहापे बिमा करवाया हुआ है उसके बाद policy number यहापे automatic चक लेता यदि नहीं चकता तो आप यहापे policy number डाल सकते हैं आपके insurance की जो date है वो कब से लेकर कब तक renewal है आप उसकी date भी बिमे करवाने की starting date और last date को भी आपने यहापे एंटर कर देना है तो आपने यह जो जानकारी है पूरी की पूरी यहापे इसमें एंटर कर देनी है और आपने द्यान रखना है कि आप कोई भी जानकारी गलत तरीके से मत डाले आपने बहुत ही सुजबूज के साथ यहापे अच्छे से जानकारी डालनी है उसके बाद यहापे आप fees panel भी देख सकते हैं transfer of ownership याणि कि आपको 500 रुपे transfer of ownership की fees लगेगी और smart card fees यदि आप smart card बनवाते हैं तो आपको यहापे 200 रुपे फीज देनी पड़ेगी इस परकार टोटल जो आपकी फीज है 700 रुपे आप यहाप यहापर देख सकते हैं आपको 700 रुपे यहापे फीज देनी पड़ेगी save as draft लास्ट में आपने फीज कटवाने के बाद save as draft option पे क्लिक करना है और उसके बाद यहापे आपकी जो फीज है वो कट हो जाती है आप Google पे से, phone पे से, ATM card से, David card से, credit card से आप किसी भी माद्यम से यहापे आप payment कर सकते हैं उसके बाद आपको एक application नमबर मिल जाता है आप उस application नमबर की मदद से RTO office में विजिट करने का जो दिन है आप उसको select करते हैं जिस दिन भी आप फ़री होते हैं उसी दिन का time आप book कर सकते हैं और जो भी आप time यहापे दिन यहापर book करेंगे उसी दिन आपको हम आप भी आपको document बताएंगे वो सभी document लेके आपने अपने RTO office में जाना है वहन की RCA transfer करते समय लगने वाले जुरूरी document की अब हम बात कर लेते हैं फोरम नमबर 29 और फोरम नमबर 30 आपको इस फोरम की जूरुद पढ़ती है आप यह पोरम कोर्ट से या फिर आप फोर्टर स्टेट की दुकान से भी इस पोरम को ले सकते हैं या फिर आप इस पोरम को website की मदद से google से भी download कर सकते हैं और आपने इस पोरम को अच्छे से भर लेना है गाड़ी की RC आपकी गाड़ी की original RC की आपको या पे जोर्थ परती है गाड़ी का insurance और आपको याँ पे एक valid insurance की जोर्थ परती है यदि आपकी गाड़ी का insurance valid नहीं है तो आप याँ पे अपना valid insurance बनवा सकते हैं याँ पे expire insurance काम नहीं करेगा और PUC certificate यानि कि आपकी गाड़ी का pollution certificate भी आपको याँ पे चाहिएगा तो आप उसको भी बनवा सकते हैं गाड़ी का जो चेसी नंबर है उसको आपने pencil की मदद से उस paper के उपर print कर लेना है कोई भी A4 plane paper आप ले सकते हैं उस paper के उपर आप pencil की मदद से आपकी गाड़ी का जो चेसी नंबर हो आपने print कर लेना है pen card गाड़ी बेचने और खरीदने वाले दोनों party का जो pen card आपको याँ पे जुरुत पढ़ती है यदि आपके पास pen card नहीं है तो आप फारम नंबर 60 भी बरके दे सकते हैं गाड़ी खरीदने वाले का अधार card आपको याँ पे चाहिएगा और गाड़ी खरीदने वाले candidate की आपको याँ पे एक रंगी पासपोर्ट साइज पोटो की भी जुरुत पढ़ती है तो आप इन डोकुमेंट का जरूर ध्यान रखे और गाड़ी खरीदने वाले का जनम पर्मान पत्तर जनम पर्मान पत्तर के तोर पर आप याँ पर अपना दार card मारक सीट या फिर आप कोई भी date of birth का परूप दे सकते हैं और यदि आप इस गाड़ी को अपने ही राज्ये में ट्रांसपर करवा रही है तो आपको NOC की जरूरत नहीं पड़ती और यदि आप इस गाड़ी को एक सटेट से दूसरे स्टेट के अंदर ट्रांसपर करवाते हैं तो आपको पहले वारे स्टेट से NOC लेनी पड़ती है और आपको याँ पे NOC की जरूरत पढ़ेगी NOC लेने के लिए आप हमारी नेक्स्ट आने वाले वीडियो को जरूर देखे कि आप अपने स्टेट से अपने गाड़ी की NOC किस परकार निकलवा सकते हैं हम आपको वाँ पे उस वीडियो के मादम से आपके साथ जानकारी सेर कर देंगे और उसको लिए आपको वीडियो के डिस्क्रप्शन में मिल जाएगा तो आपको यदि एक स्टेट से दुसरे स्टेट में गाड़ी की आरसी ट्रांसपर करवानी है तो आपको NOC की जरूरत पढ़ेगी ने था सेम स्टेट में गाड़ी को ट्रांसपर करवाते समय आपको NSX जुरूत नहीं पड़ेगी अब हम बात कर लेते हैं रोड टेक्स की कि आपको कितना टेक्स पे करना पड़ेगा यदि आप दिल्ली से हरियाना में या पिर दिल्ली से किसी भी अधर स्टेट में गाड़ी को ट्रांसपर करवाते हैं तो आपको रोड टेक्स पे करना पड़ेगा यदि आप अपने ही स्टेट से अपने ही स्टेट में गाड़ी ट्रांसपर करवाते हैं सेम स्टेट में तो आपको रोड टेक्स पे नहीं करना पड़ेगा इस बात का भी आप लोग ध्यान रखे तो आपको कितना टेक्स पे करने पड़ेगा इसकी जानकारी आप आर्टी ओपिस से ले सकते हैं और यदि आप भी किसी साथी के मन में गाड़ी की आर्चे ट्रांसपर करवाते समय कोई भी किसी भी परकार का सवाल या जबाब आपके मन में रह गया है तो आप अपना सवाल हम से कलियर कर सकते हैं वीडियो में कॉमेंट के मादम से आप अपना सवाल लिख दे हम आपके सवाल का तुरंती रिपलाई करेंगे और हमारे दवारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी लाइक, सेर और कॉमेंट के मादम से जरूर बताए धन्यवाद जैहिन जैवाद